सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल अर्बन हील को और दबाए इस बैल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबस्क्राइब कर देखने के लिए कि सब बहुत बरे डिमांड होती है कि आजकल जी कस्टमेशन घर मना दें या लॉबीज में डिजैनिंग कॉंसरफ शही होता है तो पेंट से जाधा मैं सबस्क्राइब करते हैं कि वालपेबर स्लगें डिजैनिंग कुछ अलग हो जाती है जाब के बेक साथ में बेक साथ में बेड़ा डिजैनिट कुछ यह तो बेसिकली आप किसके चीज में डिल करते हैं किस टामर को क्या चीज अब लेवल कर से इसने लिए सबसे पहरा जाएंगी यह हमारा जो स्टोर है और रेड जिन वाइन देखोर के नाम से फेमस धी और द क тест ego अन्यमार जो कि सब्सक्राइब भτί को आप बी दे सकते हैं।techn UMगर्ण सकते हैं में कोई कोई टाह्यू सब्सक्राइब जी सकते हैं मिष्चे यदिग उता रहने बेग पिस्टर को जो पाइब इस ईवंने के बनता है एक क्षुईर्श पहिंग sınız क्रिए करना है और जो वॉल पेपर सोते हैं उसको कहीं पर लगा सकते हैं घर पर लगाए हमारे पस में सबसे बड़ी चीज्च यह की वह उच्छी मिल जाती है एक कम रेंच में बहुत अच्छा वॉल पेपर प्लस उसकी quality का अच्छा होना बहुत जरूरी है तो बहुत अच्छी quality मिल जाती है प्राइज को लेकर बात करते हैं तो आच सो रुपे से हमारे पास roll start हो जाता है तो मैं बेसिकली के एक पार केस्टमर का एक वो होता है कि कॉस्टिंस के लिए ले लेकिन अमारा रूम कितना बड़ा साइज उसको किसे किसे अप्लाई कराना है हर एक चीज के मेले के लिए हीडन चार्जिस होते है सब अप्रोक्स जिसे है अगर मेरा रूम 10x10 का है फॉर एक पार रूम पर लगता है क्या कोस्टिंग उसके आसकती कुछ उसके बारे मता देगे जब से पहले तुम्हें आपको यह बताना चाहूंगी कि अगर आपको मैं क्वांटिटी का बता हूं तो एक रोल के अंदर 57 स्कौर फिट का रोल होता है जिस पर 50 स्कौर फिट ही कॉंज चाहिए और दूसरा पॉइंट यह बताना चाहते हूं कि कस्मा जो कन्फ्यूज होते हैं सबसे बेटर होगा कि उनको हम अपनी वेबसाइट शेयर कर देंगे वहां जाके उनको पूरा मेजर्मेंट के साथ सब चीचे क्लियर हो जाएंगी रेडन वाइन की अपनी डिल्ली एंजियर में हम से नहीं नहीं कराते बाकिंठी यह फ्रीलेंसर होते हैं फिक्सर्स तीन सु पर रोल चार्जस लेते हैं रोल लगाई जी बलाकि चाहरोल किसी भी कॉस्ट का अप्रोक्समेट बिल्कुल पर रोल जो चार्जस है वो तीन सु पर रोल के चार्जस है तो मैं एक अंदाज़ा थोड़ा साइब जैसे एक 10x10 का र देखें अगर आप स्टार्टिंग की बात करते हैं तो 800 रुपे से रोल स्टार्ट हो जाता है हमारे पास अगर हम 10x10 की वॉल को लगाना चाहते हैं रोल तो वहां आपके दो रोल लगेंगे जो आपके 1600 की रेंच में आ जाएंगे और 600 रुपे उसमें फिक्सिंग लगेग जाती है तो जितनी पीडिसी की कोटिंग एड़ोती चाहिए फंदरा सो दो हजार बारा सो हर रेंज का रोल हमारे पास एवलेबल होता है एक नॉर्मल दस पर दस की वॉल अगर कम से कम आप बोले तो कुल 1600 रुपे में आप उसको रेडी कर सकते हैं तो इसमें कुछ आपने बिल्कुल जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इसमें काफी सारे डिया गया है जिस नीचे दिया गया है नॉन वूबन टेक्श्र पीविजी ग्लॉस पीविसी तो यह हर पेपर की क्वालिटी है पेपर की अलग अलग क्वालिटी है उसके अलग अलग कॉस्ट है नॉर्मल यह कॉस्टुमाइज वॉल पेपर होता है जिस तरीके की पिक्चर साप दिखा रहे हैं क्योंकि कश्मा यहां कंफ्यूज हो जाते हैं तो यह सिंगेल में जो होती है जो कॉस्टुमाइज वॉल पेपर कहला आथा है और अगर वाल पेपर की बात करते हो तो वह हमारे पास आपके रहे हैं तो इस तरीके से आप देखाते हैं चलिए बात करते हैं यह उसमें कापी अच्छे लगे हुआ है यह किसी भी एक वाल को हालाइट करने के लिए यूज कर सकते हैं इस तरीके डिजाइन्स आपकी देख रहे होंगी कॉपर में एक टेक्शर दिया हुआ यह देख रहे होंगे कुछ टाइगर प्रेंट स्टाइल करें बिल्कुल बिल्कुल और आजकल बहुत यह चला हुआ है लेटेस्ट पैटन है यह देखे आप यह बहुत सुन्दर पैटन एक वाल पर लगाने कहीं पर भी इसको यूज किया सकता है आप ड्राइंग रूम में क रचंट को में लेटी जाता है चलाने वाल पर 8,9 वी चलाते हैं यह पेखना याकई आप करेंगा लेकिन आपको उतना पड़े लेकिंद अटेता उर्यिकर थे तरह फुए इसे अफने की अशचा ढूल साल काही नहीं चाहतों अटें बाकि इसमें काफी सारे पैटर्स में जाते हैं पैटर्न में आपको दिखा देती हूं जैसे कि आप यह देखे कि 800 रुपाई की दिन में बहुत अच्छा किसी को फ्लाबर्स वगरा पसंद है बच्चों की रूम में देना है तो सबसे बड़ी बात कि अगर दस की वाल है तो क कि अगले तो यह नहीं कि आप प्रकुण कर सकते हैं लेकि फिर भी लाइट को पैन वगरा होगा तो बेटा रिक आपशन चूज करें गर्स तरीके का उनके प्रॉक्लम में प्रों के बचान है यह लगने के बाद किसी भी लगाई आप ठीक बहुत पाई बगाई बहुत तो आप एक वाल को डाक वाल पेपर के साथ हाइलाइट कर सकते हैं हमारे पसक्राइबल होते हैं जो एक बहुत कम रेंच में बहुते हैं यह हमारे पास मिल जाएंगे टेक्शर में बाकि साइड वोल्स पर टेक्शर लगा कि आप पूरे रूम को रेडी कर सकते हैं आज आप सुन पार होंगे बहुत अच्छा वाल पर है यह काफी हैवी टेक्शर एसमें और इसकी रेंज आप समझिए खुल 800 रुपाई की रेंज में मिल जाता है आप पर रोल जी सकाई पर रोल यार्ट इसके में लेंग लेंट और इसकी विर्थ कितनी होती है देखिए मैं पारा- Chocolate रोल चाँप एए-ारी बारा सो की यह साड़े बारा सुससे की रेंज मिलत है यह साड़े-बारा सो का रोल है है इसको अब कहीं पर भी लगा सकते है इस रूल को एक वाल को हाई-लाइट किया जा सकता है वाइस وال के साथ यह लगा वहां सुनदर लगता है जहारे का इंटीर दिया और वहां इसको लगा दी जदो सही रिया का लोग बहुत चेंज हो जाएगा क्योंकि प्लें टेक्शिर होगा च्छोटी सी बूटी के साथ इसको इन्हांस किया गया तो बहुत जादा वो नहीं और इसकी रेंज भी कुल साड़े बारा सोका है तो 10 बे 10 की वाल इस तरीके साप यह देख रहे होंगे लाइट के उपर डाक कलर का आप देख रहे होंगे पूरी इंबोजिंग हुई है फ्लावर को 3D लुक दिया गया है तो इसको तो मुस्ली घरों में लोग बहुत लाइक करते हैं तो वहां यूज कर सकते हैं यह भी पंदर उसकी नहीं अवलेबल होता है विकल को दिखाते हैं बच्चों के रूम में लगा है यह भी लगा सकते हैं ज़ेश लगी आप लगा सकते हैं देखिए सबसे बड़ी चीज होती है कस्टमर को एक गाइडन्स बहुत जरूरी होती है वाल पेपर को लेके तो यहां हम उनको गाइड़ भी करते हैं करो कि कर देतें कर देते हैं को मैं हमारे घर में किया सव्त लगेगा क्योंकि उससे पहले जरूरी हैं कいて काола को व्ल पेपर की पूरी नॉलेच हो वाल पेपर की नौलेच हो तो हम ऊनको कर देते त игр मर्ति कल eerste मिल ज्याते है इसमें आपको अपने रूम को आप कलर बना सकते हैं जैसे कि आप देख रहे होंगे यह 3D वाल पेपर है ब्रिक डिजाइन में लोग बहुत मांगते हैं जिम में कैफे के अंदर किसी घर में पिलर को हालाइट करना है को लॉबी के अरियों को ग्रीनरी के साथ डेकुरेट करना है वहां इस रोल का बहुत यूस होता है बहुत चलता हूँ और मैं यह कह सकते हो कि कभी ना जैसे लोग चलेगा तो यह बिल्कुल चलेगा कभी आउटेट होने वाले क्योंकि बिल्कुल नाश्रोल ब्रिक होती है उस तरीके का लोग इसमें दिया गया है इसकी बात अगर 3D रोल के बात करते हैं यह इस रोल की देख रहे हैं जैसे कि आप एक यह रोल देख रहे होंगे कि बहुत सुंदर रोल है किसी बड़े रूम को अगर रूम में लगाना है तो तरीके के रोल का यूज कि अधर कि बरा हुआ पैटन है तो यह वाल को हायलाइट करता है बड़े रूम को छोटा लुक दिखाने का कोशिश रहती है हमारी कि ऐसा रोल हो जो थोड़ा चोटा लगे रूम तो वहाँ यूज किया जा सकता है इस रोल के अगर रेंज की बात करत करते हैं बहुत अच्छा लगता लगने के बात कि 2000 की रेंज में आपको रोल मिल जाता है और बहुत यह अच्छा रोल है या पिसका देख पा रहे होंगे किसी तरीके के कोई टेक्शर में कोई प्रॉब्लम नहीं आती जैसे कि अबने बताया है जोटे बच्चे हैं तो डा सब्सक्राइब हो इसको मेटैलिक वाल पेपर बोलते हैं थोड़ी शाइनिंग होती है अगर इसके उपर आप कहीं पर यूज करके थोड़ी और लाइट का एफेक्ट दे देता तो उस रूप का तो लोकी बिल्कुल चेंच हो जाता है मारेज हॉल में लगाई यह कहीं पर यह जाता है जैसे कि मैंने आपको बताया इस तारीके के रोल कहीं पर लगाया जा सकते हैं मेटैलिक वाल पेपर है रेंज की बात करते हम तो यह आपको 18 सोपे की रेंज में मिल जाता है बहुत प्यारा रोल लगने के बाद वाल बिल्कुल चेंच हो जाती है इन फेक्ट व लगा के पूरे वाल को यह पूरे घर को एक अच्छा लुक मिलता है अपकी वाल पेपर देख रहें यह बहुत ही सुंदर वाल पेपर है अगर बात की जाए इसके नीचे आप जो टेक्शर देख रहे है बिल्कुल लाइट टेक्शर दिया गया है जिनको लाइट कलर लगने के तो इस तरीके का वाल पेपर बहुत सुंदर लगने के बाद सकता है जैसे कि आप एक रोल देख रहे होंगे इसमें लाइट पीछे से इंबोजिंग की गई है मल्टी कलर के साथ इसको आप कहीं पर भी यूज किया जा सकता है यह वाल पेपर और सबसे बड़ा प बढ़ने के बाद उस वाल का तो लुक बढ़ाता है लेकिन लगने के बाद इसमें फील आती है कि लगजरियर फील आती है आप उसको बैड्रूम में लगाना चाहते है एक पॉल इस रोल को लगने के बाद वह बहुत सुंदर देखने वाली है और दूसरा अगर रेंज की बात करते हैं तो यह रोल आपको कुल 1600 रुपई की रेंज में मिल जाता है एक प्रीमियम सेग्मेंट का इसमें बहुत अच्छी सी लुक आरी मैं हल्काल कर गोल्डन इसके लिए बिल्कुल इसमें काफी सारे टेक्शर का यूस किया गया है नीचे समें अलग टेक्शर दिय बात करते हैं तो हमने आपको जैसे पहले बता है कि यहां रेडेन वाइन में कश्मर को आकर जो सबसे बड़ा बैनिफिट मिलता है वो यह मिलता है कि हर कस्तमर का बजट नहीं होता कि वो दस हजा लगा है बीस हजा लगा है एक व्यव्यवर से कहना है कि आप शाइद ही ढूंड पाइन पाइन नहीं बेलेगी दो और बटो वैसे कि कोई दूर है कस्तमर को उनका आना पॉसिबिल नहीं हो पाता हौँ वह हमारी वेब्साइ पर ऑबर कर सकते हैं और वाकि जो अलेरा वार काफी कुसमरों में मार्केट में परता है रानी बाग मेन मार्केट में आप आ जाएं और यहां पे आप कफी सारे कॉलेक्शन हैं आणिछो है Willough बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल